अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप लोग कैसे हो? उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज मैं चिकन बिरयानी बनाऊंगी बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही चटपटी। ऐसी आप पहले कभी नहीं खाए होंगे, एक बार हमारे तरीके से ज़रूर बना के खाना गाइस, आपको बहुत पसंद आएगा। आप लोग बने रहना कंटिन्यू हमारे चैनल पे। चलते हैं गाइस, बनाना शुरू करते हैं। इधर मैंने बिरयानी बनाने के लिए डेढ़ किलो चिकन ले लिया है, इसको मैंने अच्छे से धो लिया है। सबसे पहले हम थोड़ा सा फूड कलर मिलाऊंगी चिकन में, ताकि बोटियाँ बिरयानी में देखने में अच्छी लगती हैं। ये कलर ले लिया है मैंने, थोड़ा सा डालूंगी इसमें, फिर इसको हाथ से मिलाएंगे अच्छे से। अब इसे मिला देती हूँ, सारी बोटियों पे लगा दूंगी कलर। बिरयानी में बोटियाँ अच्छी लगती हैं देखने में। आप चाहो तो सादा भी बना सकते हो, बिना कलर वाला स्किप कर सकते हो। आपको ना पसंद हो कलर तो आप स्किप कर सकते हो। देखिए गाइस, मैंने कलर डाल के अच्छे से मिक्स कर दिया है हाथ से, सारी बोटियों पे रंग लग गया है। अब चलते हैं बनाना शुरू करते हैं। आप लोग पूरी वीडियो देखना गाइस, मैं स्पेशल इफ्तार के लिए बना रही हूँ बिरयानी। आप लोग पूरी वीडियो देखना, बने रहना कंटिन्यू हमारे चैनल पे। देखिए गाइस, मैंने एक भगोना चढ़ा दिया। सबसे पहले अखनी बनाऊंगी। इसमें मैं तेल डाल देती हूँ। मैं सरसों के ऑयल में बना बना रही हूँ, आप चाहो तो रिफाइंड ऑयल में बना सकते हो। इसमें मैंने ऑयल डाल दिया, अब गर्म हो जाए। देखिए गाइस, तेल मैंने डाल दिया है, अब तेल हमारा गर्म हो जाए। फिर एक छोटा चम्मच चीनी ले लिया है और एक ही चम्मच मैंने पानी लिया है, इसमें कप में घोल लिया है। चीनी और पानी का घोल बना लिया है, इसमें डाल दूंगी तेल में, तो सरसों के ऑयल के स्मेल बिल्कुल भी नहीं आएगी, इससे बिल्कुल रिफाइंड बन जाएगा। देखिए गाइस, तेल में प्याज डाल देती हूँ। प्याज हमारी गोल्डन हो जाए फिर इसमें चिकन डालूंगी। आप चीनी और पानी का घोल जब भी डालना गरम तेल में, तो आप ढक्कन बंद करके दूर हट लीजिए चूल्हे से, वरना तेल बहुत छिटकता है। ढक्कन लगा के आप दूर हट लो। पानी पड़ता है गरम तेल में तो बहुत ज़्यादा छिटकता है, जलने का डर रहता है। इसमें सरसों के ऑयल की बिल्कुल भी स्मेल नहीं रहती है। चीनी का घोल डालने से बहुत ही टेस्टी बिरयानी बनेगी। अब प्याज को फ्राई कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। देखिए गाइस, प्याज हमारी हो गई है। अब थोड़ी प्याज मैं निकाल लूँगी, अलग कर लूँगी, इसी जाली में निकालूंगी। आप जब भी प्याज निकालो फ्राई करके, जाली में निकाल के रखो, जल्दी सूख जाते हैं, कड़क हो जाएगी। अभी तेल सारा निकल जाएगा। बस थोड़ी सी प्याज मैंने निकाल लिया, इसको बाद में डालूंगी। अब चिकन को डाल देती हूँ इसमें। डेढ़ किलो हमारा चिकन है, डेढ़ किलो चावल डालूंगी, बराबर डालूंगी मैं। अब इसको हल्का सा भून लेते हैं, फिर बाकी मसाले डालूंगी, अभी दिखाऊंगी आपको जो जो मसाले मैं डालूंगी इसमें। अब नमक डाल देती हूँ चिकन में, नमक आप लोग अपने हिसाब से डालना, मैं डेढ़ चम्मच डाल रही हूँ क्योंकि चावल में भी पड़ेगा नमक। चावल बॉईल करूँगी उसमें डालूंगी। अब लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देती हूँ। दो चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट मैंने डाल दिया है। अब इसको भून लेते हैं थोड़ा लहसुन अदरक में। हरी मिर्च टमाटर आज मैंने पीसा नहीं है मिक्सी में, ऐसे काट के डालूंगी बारीक। मिर्ची बीच से फाड़ लिया, दो कर लिया है। टमाटर भी बारीक काट लिया है। आपके पास मिक्सी ना हो तो काट के बना सकते हो इसे बारीक बारीक। इसी में ग्रेवी में सब गल जाएगा जो अखनी बनेगा। अभी दिखाते हैं आपको। मैंने चिकन में अदरक लहसुन डाल दिया है। अब ये थोड़ा सा दही डाल देती हूँ। कुछ मैंने खड़े मसाले ले लिया है, ये भी डाल देती हूँ। ये तेज पत्ते हैं, दो तेज पत्ता मैंने तोड़ के छोटा कर लिया है, बहुत बड़े बड़े थे। एक दालचीनी का टुकड़ा है, तीन से चार लौंग है, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, थोड़ी सी काली मिर्च है, सारा मैं डाल देती हूँ। तीन मीडियम साइज के टमाटर मैंने काटा था बारीक, इसे भी डाल देती हूँ। गोश्त जब पकेगा सारा ये गल जाएगा टमाटर। ये हरी मिर्च मैंने काट के रख लिया है, ऐसे बीच से लंबाई में काटा है, ज़्यादा बारीक नहीं किया है। आप चाहो तो मिक्सी जार में पीस के पेस्ट बना के डाल सकते हो, पर ये चावल में जब खड़ी खड़ी रहती हैं तो बहुत अच्छा लगता है खाने में। अब इसे डाल देती हूँ। अब इसको अच्छे से मिक्स करते हैं। मिक्स करते हुए इसको भून लेंगे थोड़ा सा, फिर ढक दूंगी। इसमें पानी नहीं डालना है, ऐसे मीडियम आंच पे, बिल्कुल स्लो आंच पे इसको गलाना है। अपनी बन के तैयार हो जाएगी। इसमें लाल मिर्च पाउडर, हल्दी कुछ नहीं डाल पड़ेगा। बहुत लोग हल्दी डाल देते हैं, पर मैं हल्दी नहीं डालूंगी, ना लाल मिर्च पाउडर, ना हल्दी, ना धनिया। अब इसमें गरम मसाला डाल देती हूँ। गरम मसाला मैं दो चम्मच डालूंगी भर भर के, इसी से इसमें टेस्ट आएगा। गरम मसाले का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है बिरयानी में। अब इसको अच्छे से फिर से मिलाते हैं। देखिएगा इस चिकन को मैंने सारे मसाले डाल के अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसको ढक देती हूँ, बिल्कुल स्लो आंच पे कर दूंगी, ये धीरे धीरे गल जाएगा। इसमें मैंने पानी नहीं डाला है। इसमें मैंने चार प्याज मीडियम साइज के काटा था, आपको बताना भूल गई थी वीडियो में। अब चिकन को दस से बारह मिनट पकाऊंगी, उसके बाद में दिखाते हैं आपको। देखिएगा इस चिकन की यखनी हमारी बनके तैयार हो गई है। इसके नीचे मैंने गैस को बंद कर दिया था, ये बिल्कुल तैयार है। अब इसको ढक के रख देती हूँ साइड में। चावल को उबाल लेती हूँ। इधर मैंने चावल लिया है, ये डबल चाबी वाला है, पक्का वाला चावल। इसी का बनाऊंगी बिरयानी में। इसका चावल बिरयानी बहुत ही टेस्टी बनती है। चलते गए इसको धो के चढ़ाते हैं। इसको मैंने भिगा के नहीं रखा है, ऐसे बॉईल करके बनाऊंगी। ये डेढ़ किलो हमारा चावल है, मैं बराबर डाल रही हूँ, डेढ़ किलो चिकन डेढ़ किलो चावल। चलते हैं अब इसको धो के चढ़ाते हैं। देखिए गाइस, मैंने चावल धो के चढ़ा दिया है। अब इसमें नमक डाल देती हूँ, नमक मैं इसमें दो चम्मच डाल रही हूँ क्योंकि अखनी में भी नमक डाला है चिकन में। अब कुछ खड़े मसाले ले लिया, ये भी डाल देती हूँ। दो तेज पत्ते हैं, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, तीन लौंग, एक छोटी इलायची, थोड़ी सी काली मिर्च, हल्का सा रिफाइंड ऑयल डाल देती हूँ। देखिए चावल हमारा उबलने के बाद चिपके ना एक दूसरे में। थोड़ा सा मैंने तेल डाल दिया रिफाइंड का। इसको चला देते हैं चम्मच से। चावल हमारा बॉईल हो जाए फिर उसके बाद में दिखाते हैं आपको। मुझे जल्दी बनाना था इफ्तार के लिए, इसीलिए मैंने भिगा के नहीं रखा था चावल। आप भिगा के बनाओगे तो ये जल्दी बॉईल हो जाते हैं, ज़्यादा बॉईल करना नहीं पड़ता है। देखिए गाइस चावल हमारा हो गया है। अब इसको छान लेती हूँ पानी से, ऐसे छन्नी से निकालूंगी सारे चावल। देखो देखिए गाइस मैं एक तसले में निकाल रही हूँ चावल को। सारे चावल मैं छान लूंगी इसी तरीके से। देखिए गाइस मैंने चावल को छान लिया है। थोड़ा सा चावल पतीले में नीचे बचा दिया है भगोने में, थोड़ा सा मैंने ये तसले में रख रखा है। अब चिकन को डालते हैं इसमें, परत लगाते हैं। चावल हमारे खिले खिले बने हैं, एक दूसरे में चिपके नहीं हैं। ऐसे परत बना के डालूंगी मैं सारे चावल। इसी तरीके थोड़ा चिकन डाल दूंगी, फिर ऊपर से चावल डालूंगी। ऑयल डाल देते हैं नीचे का ग्रेवी है। अब चावल डालेंगे इसके ऊपर। इसी तरीके से सारे चावल की परत लगा लूंगी। उसके बाद मैं इसको दम पे लगाऊंगी। अब चिकन को फिर से डाल देती हूँ। बहुत ही मज़े की बिरयानी बनेगी माशाअल्लाह हमारी। आप लोग ज़रूर बना के खाना गाइस एक बार। देखिए गाइस अब ये लास्ट चावल बचा है थोड़ा सा, इसको मैं ऊपर से डाल देती हूँ। और पतीला हमारा भर गया भगोना। देखिए गाइस मैंने भगोना चढ़ा दिया गया इसके ऊपर दोबारा से सारे चावल डाल के। अभी थोड़ी सी धनिया के पत्ती डाल देती हूँ ऊपर से, थोड़े से पुदीने के पत्ते, मैंने काटा नहीं है, ऐसे पत्ती पत्ती तोड़ के डाल रही हूँ। प्याज डाल देती हूँ जो मैंने फ्राई करके रखा था। अब इसको ढक दूंगी। देखिए गाइस चावल में कलर डाल देती हूँ मैं। चावल हमारा हो गया है, वो मैं दिखा रही हूँ आपको। ये बहुत अच्छे से मेल्ट हो रहा है, हो गया चावल। वही वाला कलर मैंने घोला है, ऑरेंज फूड कलर जो मैंने चिकन में डाला था। अब डाल देती हूँ बिरयानी के ऊपर। ये वही गर्म पानी है जिसमें मैंने चावल बॉईल किया था, उसी में का थोड़ा पानी रख लिया था, अलग से कच्चा पानी मैंने नहीं डाला है।
अब ये दो बूंद मैंने केवड़ा ले लिया है, इसे भी डाल देती हूँ। दो बूंद डालूंगी, ज़्यादा नहीं डालूंगी। डाल दिया, इसको फिर से ढक देते हैं। इसको दो से तीन मिनट और सिझाऊंगी ताकि ये जो मैंने पानी डाला ये सूख जाए। देखिए गाइस, बिरयानी को मैं चेक कर रही हूँ। माशाअल्लाह इतना बढ़िया कलर आया इसमें। थोड़ा सा मैंने ऊपर किया था, इसे चेक कर लिया, ये हो गई है। अब मैं इसको उतार दूंगी गैस से नीचे। चावल हमारे पक गए हैं अच्छे से। देखिए गाइस, बिरयानी हमारी बनके तैयार हो गई है। ये बहुत ही टेस्टी बनी माशाअल्लाह। इसमें खुशबू बहुत ज़बरदस्त आ रही है। आप लोग ज़रूर बना के खाना गाइस एक बार इसी तरीके से, हमारे तरीके से, आपको बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। ये चावल मैं दिखा रही हूँ, ये सारे चावल हमारे अलग अलग हैं, एक भी चावल टूटे नहीं है, चिपके नहीं है। वीडियो हमारी पसंद आई गाइस बिरयानी की तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखना, दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।